About speaking. इसका नाम ही है spoken English, मतलब ऐसी भाषा जो बोली जाए। Spoken English का आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं which is very simple, that is going to, that is going to and about to. Now you will tell me sir ये क्या टॉपिक है, क्या डिफरेंस होता है। आज हम सारा डिटेल में पढ़ेंगे और आज इस टॉपिक को पढ़ने के बाद आपको मैं बताऊंगा कि कैसे हम अपनी डेली यूज में इसे ले सकते हैं and how we can use this topic simply in speaking and writing. तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम शुरू करते हैं। जैसा कि यहाँ लिखा है, ऐसे इंग्लिश सीखो तो गांव वाले भी इंग्लिश बोलेंगे। दोस्तों गांव वाले इंग्लिश बोलेंगे which means what, कि भाई देखो कई बार हम देखते हैं, हमें लगता है कि यार शहर के लोग तो इंग्लिश बोलते हैं, है ना, और गांव के लोगों को इंग्लिश नहीं आती। ऐसा नहीं है। I also belong to a village and today you can see that I can speak English much better and I had the same problem which you might be feeling now कि इंग्लिश नहीं आती है, कैसे सीखेंगे, कैसे बोलेंगे। आज एक सिंपल सा टॉपिक आपको पढ़ाऊंगा, वो भी डिटेल में पढ़ाऊंगा और फिर आपको प्रैक्टिस भी करवाऊंगा। तो आज हमारी क्लास होगी a combo spoken English class where we will understand concept and then we will practice the same topic and in the end I'll give you a homework. उस होमवर्क को आपको कंप्लीट करना है एंड मैं आपको दूंगा 60 क्वेश्चन की एक practice sheet which will help you to improve your English. Now आपने कई बार सुना होगा spoken English की अगर बात करें कि भाई कोई काम करने वाले हैं, जैसे हम कई बार बोलते हैं पता है अरे मैं तो पता है कार खरीदने वाला हूँ, मैं नया मकान बनाने वाला हूँ, मैं जल्दी ही अंग्रेजी सीखने वाला हूँ या अंग्रेजी बोलने वाला हूँ। तो हमारे पास दो प्रकार का वाला होता है, एक तो हम कोई काम तत्काल करने वाले हैं और एक कोई काम जो है वो हमारी प्लानिंग लिस्ट में है कि हम ऐसा ऐसा करने वाले हैं। तो प्लानिंग तो भैया 10 साल की भी होती है, 20 साल की भी होती है, 2 दिन की भी होती है। तो ये दोनों जो टॉपिक होते हैं ना, गोइंग टू और अबाउट टू, इन दोनों का जो हिंदी मीनिंग होता है वो ये बताता है कि जब भी हमें बताना हो कि कोई काम करने वाला हूँ, जैसे मैं चाय बनाने वाला हूँ, मैं खाना खाने वाला हूँ, मैं स्कूल जाने वाला हूँ, मैं पानी पीने वाला हूँ, मैं इंग्लिश बोलने वाला हूँ, लेकिन हम कहाँ पर गोइंग टू लगाएंगे और कहाँ पर अबाउट टू लगाएंगे, that we are going to study. तो चलिए आज का टॉपिक हम शुरू करते हैं। आप सभी लोगों का स्वागत है 60 days के spoken English के बहुत ही शानदार क्लास में। आते के साथ ही हमें एक काम करना है, that we have to like the session. तो जो भी अगर आप आ गए हैं तो आपकी उपस्थिति तभी मानी जाएगी जब आप लाइक करेंगे। Once you like this live streaming, मैं समझ जाऊंगा कि आप क्लास में आ गए हैं। तो फटाफट लाइक कर दीजिए और अपनी प्रेजेंस मुझे बता दीजिए। And after that I will start teaching you, I will start sharing some of the my views that how you can speak spoken English very fluently. तो चलिए इंग्लिश भाषा को आज से सीखना शुरू करते हैं। Good evening Kirti Sharma, Rajesh good evening, good evening Good evening everybody. और जैसे ही मैं लाइव होता हूं, I always request you one thing कि इस लाइव स्ट्रीमिंग को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। राखी का त्यौहार है, सभी भाइयों और बहनों को रक्षाबंधन की बहुत बहुत बधाई। आप सभी लोग अपनी बहनों को एक तोहफा भेज सकते हैं। आप अपनी बहनों को तोहफे के रूप में इंग्लिश सीखने वाला हमारा कोर्स आप उन्हें भेज सकते हैं। अभी mass Study ऐप पर ऑफर चल रहा है, हमारा ऐप है mass Study ऐप। ऐप पर आप जाएंगे तो आप वहां पर spoken English की कोर्सेज पर बहुत बड़ी डिस्काउंट देखेंगे। दो दिन के लिए ऑफर है। अपनी बहनों को या अपने भाइयों को spoken English का एक गिफ्ट करिए। साड़ी गिफ्ट करते हो, कपड़े गिफ्ट करते हो, वो कपड़े और साड़ी वो खुद खरीद लेंगे, लेकिन अगर आपने उसे नॉलेज गिफ्ट कर दिया कि ये लो नॉलेज लो और आगे बढ़ो लाइफ में, ये सबसे बड़ा गिफ्ट होगा। तो ज़रूर एक बार mass Study ऐप पर जाकर हमारे जो है क्लास को देखिए। अब चलिए, अब मैं आपको सिंपल सी बात बताने वाला हूं। देखिए, which you will learn and you will enjoy. मैंने यहां पर दो टॉपिक लिख दिए हैं। अंग्रेजी में आपने एक वर्ड सुना होगा Going to, सुना है ना, और एक होता है About to. अब now let us understand कि स्पोकन में इन दोनों का क्या इस्तेमाल है। देखना साथियों, बहुत सिंपल सी बात मैं आपको बहुत आसानी से समझाऊंगा and this will help you to improve your English. अब देखिए, यहां पर समझने योग्य बात यह है कि इस Going to का मीनिंग पता है क्या होता है। जब हमें यह बोलना हो कि हम कोई काम, कोई काम करने वाले हैं, ठीक है सर, इसका मीनिंग क्या होता है भाई? इसका मीनिंग भी होता है कोई काम करने वाले हैं। तो सर अगर इंग्लिश में दोनों का मीनिंग सेम हो रहा है तो मुझे कौन सा लगाना है, मुझे कौन सा लगाना है, मुझे Going to use करना है या मुझे About to use करना है? This is the confusion ना गाइस। तो बहुत सिंपल है, आज ही आप कंफ्यूजन दूर कर लीजिए। देखिए, जब कोई भी काम आपकी प्लानिंग में हो, किसमें हो, आपका प्लान हो, या फिर आप में उसमें जो है, आप में उसमें समय ज्यादा भी हो सकता है, जो काम आप करने वाले हो उसमें समय ज्यादा भी हो सकता है या कम भी हो सकता है। समझ में आया कि नहीं आया? मतलब सिंपल सी बात है भाई, टाइम का खेल है, या तो समय ज्यादा लग जाएगा या समय कम लगेगा। आराम से समझो, भागना नहीं है। पहले समझोगे कंसेप्ट को तभी तो सीखोगे ना। जैसे मैंने कहा कि मैं कार खरीदने वाला हूं, so this is my planning. मैंने कहा कि मैं कार खरीदने वाला हूं, तो ये मेरी प्लानिंग का हिस्सा है। अब ऐसा तो है नहीं कि अभी मैं क्लास छोड़कर जाऊंगा और फिर मैं कार खरीद लूंगा, क्योंकि रात की आठ बज चुकी है तो शोरूम्स तो बंद हो गए हैं। तो कार खरीदने वाला हूं, यहां पर हम Going to का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ये मेरी प्लानिंग है। तो जब हम प्लान बताते हैं तब हम Going to का इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने यहां पे उदाहरण के लिए लिख दिया एग्जाम्पल के लिए लिख दिया कि मैं कार खरीदने वाला हूं, मैं कार खरीदने वाला हूं। तो जब मैं इसे इंग्लिश में बनाऊंगा तो चूंकि ये प्रेजेंट टेंस है तो मैं को बोलूंगा आई, और प्रेजेंट टेंस में हम इज एम आर यूज करते हैं तो एम लगा दिया, I am, और यहां पर हम गोइंग टू लगाएंगे। ये वाला हूं के लिए मैंने गोइंग टू लगाया, और टू के बाद हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, तो यहां पर हम I am going to buy, क्या लिखेंगे? I am going to buy a car. क्या बोला मैंने भाई, समझ में आया कि नहीं आया? I am going to buy a car, मैं कार खरीदने वाला हूं। Now let us talk about about to. Now you will say कि सर फिर अबाउट टू का इस्तेमाल क्या करेंगे? तो देखो अबाउट टू का इस्तेमाल कहां करेंगे, जब कोई काम हम बहुत जल्दी करने वाले हों। जैसे आपने पूछा कि क्यों सर आपने खाना खा लिया, मैंने कहा नहीं भाई मैं बस खाना खाने ही वाला हूं। तो कोई काम आप जल्दी करने वाले हैं तो इसमें जल्दी करने वाले हैं, जल्दी या समय कम हो, समय कम हो, ऐसे कार्य जिनको आप जल्दी करने वाले हैं, you will perform these works in less time, and that situation you will use about to. जैसे मैंने कहा यहां पर कि मैं बस खाना खाने ही वाला हूं, मैं बस निकलने ही वाला हूं, मैं बस निकलने ही वाला हूं। अब इस सेंटेंस में मान लीजिए कि हम सभी लोग एक ट्रिप पर जा रहे हैं। अब हम ट्रिप पर जा रहे हैं तो आपने, आप तो स्टेशन पर पहुंच गए और आपने मुझे फोन किया कि सर आर यू कमिंग और नॉट, तुम आ रहे हो कि नहीं आ रहे हो सर? तो मैंने कहा कि I am about to leave. मैंने क्या बोला? I am about to leave. क्यों? क्योंकि मैं बस निकलने ही वाला हूं, मतलब मैं बस निकल ही रहा हूं, मैं बस निकलने ही वाला हूं। ये बस का मतलब वो बस नहीं जो चलाते हैं, इस बस का मतलब होता है कि हम कोई काम करने ही वाले। समझ में आया कि नहीं आया? तो यहां पर देखिए मैं को बोलेंगे आई, आई प्रेजेंट टेंस में अबाउट लगा देंगे क्योंकि हूं लगा है, और यहां पर बोलेंगे I am about to leave. निकलने को हम लीव भी बोल सकते हैं क्योंकि हम घर छोड़ने वाले हैं, जब एक स्थान छोड़ेंगे तो उसे लीव बोलेंगे। नाउ आई होप कि आपको एक बहुत बेसिक सा कंसेप्ट आराम से समझ में आ गया होगा। देखो दोस्तों, mass Study एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको आराम से पढ़ाया जाता है। भगाऊंगा नहीं आपको जल्दीबाजी में कि बस ये इसका मीनिंग हो गया, ये इसका मीनिंग हो गया, ऐसे कोई इंग्लिश नहीं सीखता है। You all are enough mature that if you study a topic properly you will remember it for a long time. और अगर जल्दीबाजी में पढ़ाऊँगा तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो ये छोटे-छोटे टॉपिक ना हमारे बड़े इंग्लिश बोलने में काम में आते हैं। तो हमारा जो है आज spoken English का सेवेंथ डे है, सातवां दिन है, और हमने छः दिन की क्लासेस कंप्लीट कर ली है। ठीक है, अगर आपने वो छः दिन की क्लासेस कंप्लीट नहीं की है तो आप जाइए यूट्यूब चैनल पर और वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिलेगी। उस प्लेलिस्ट में मैंने बना दी है 60 days spoken English course, वहाँ पर आपको पुरानी क्लासेस भी मिल जाएगी। अगर आपको बिना ऐड की देखना हो कि सर ऐड आता है तो massstudy ऐप पर जाइए, ऐप पर आपको बिना ऐड की सारी क्लासेस, सारे नोट्स और सारी प्रैक्टिस शीट एक जगह पर मिल जाएगी। चलिए, I hope you all are ready. आप कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि sir we also need to, sir आप वोकेबलरी भी पढ़ाइए। बेटा वोकेबलरी की ऑलरेडी हमारी लाइव बैच चल रही है। क्या चल रही है? वोकेबलरी की live class चल रही है। I understand कि वोकेबलरी बहुत ज़रूरी है। मैं फटाफट आपकी चैट देख लेता हूं। देखो आप जो भी लोग आते हैं ना, आप लाइव, live class को लाइक नहीं करेंगे तो मुझे आपका नाम ही दिखाई नहीं देगा। आप चाहते हैं कि मैं आपका नाम पढ़ूं तो आप लाइक कर दो तो आपका नाम ऊपर आ जाएगा चैटिंग में, या फिर आप जो देख रहे हैं उसका नाम ऊपर आ जाएगा, so that I can read and I can understand your name. Okay, so फटाफट हिट द लाइक बटन, अगर आप आ गए हैं तो लाइक कर दीजिए। नाउ सिंपल सी बात है, अब देखो Going to का इस्तेमाल कहाँ करते हैं? जब हम कोई काम करने वाले हैं जिसमें कम समय भी लग सकता है, ज़्यादा समय भी लग सकता है। जैसे मैंने कहा मैं कार खरीदने वाला हूं तो एक प्लानिंग वाला मैटर है, अभी नहीं खरीदूंगा, चार दिन बाद, एक महीने बाद, दो साल बाद, तो यहां पर Going to लगाऊंगा। जैसे मैंने कहा कि मैं घर बनाने वाला हूं तो I am going to build home या I am going to buy home, मैं घर खरीदने वाला हूं। मैं अंग्रेजी सीखने वाला हूं तो एक दिन का काम नहीं है, अंग्रेजी सीखने के लिए दो महीने का समय लगता है, तो I am going to learn English, तो ये मेरी प्लानिंग में है। तो जो जो भी काम हम करने वाले हैं उसके लिए हम Going to लगाएंगे। Now let's talk about about to. About to क्या करता है? ऐसे सारे काम जो अभी आप जस्ट करने वाले हैं। जैसे मैंने कहा मैं क्लास लेने वाला हूं, I am about to start my class. मैं ना, मैं बस सोने वाला हूं, I am about to sleep. जैसे किसी ने आपको फ़ोन किया रात को, जगाया साढ़े दस बजे कि, आ, क्यों क्या कर रहे हो, तो तुमने बोला कि बस सोने वाला हूं यार, क्या करूं, कोई मुझसे बात करने वाला तो है नहीं, तो I am about to sleep, मैं सोने वाला हूं। ठीक है, आ, किसी ने कहा कि क्यों, अरे कभी-कभी नहा लिया करो यार, अरे भाई बस नहाने ही वाला हूं, I am about to take bath. समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? What is the difference between going to and about to? समझ में आया? हाँ या ना बोलो भाई।
देखिए ज्योत्सना ने बोला कि सर मैंने लाइक कर दिया है, thank you Jyotsna for liking, uh, for liking, क्योंकि लाइक का आईएनजी फॉर्म नहीं होता है। ध्यान रखना ये जो वर्ब है ना, ये लाइक, इसका कभी भी फोर्थ फॉर्म नहीं होता है। तो, आ, मैं लाइक कर रही हूँ, I am liking you नहीं होता है, ध्यान रखना। अगर आपको बोलना है मैं तुम्हें पसंद कर रही हूँ नहीं होता है, मैं तुम्हें पसंद करती हूँ तो I like you होता है, आई लाइकिंग you नहीं होता है। तो लाइक का कभी भी फोर्थ फॉर्म बनता ही नहीं है। कुछ लोग अपने मतलब के लिए फोर्थ फॉर्म बना देते हैं। तो English is all about grammar also, है ना, नियम पता होने चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब हम एक एक कंसेप्ट को डिटेल में पढ़ेंगे। ये Going to हो गया, ये अबाउट टू हो गया। अब हम लेते हैं सबसे पहले Going to को। अब देखिए सिंपल सी बात है, हमको इतना समझ में आ गया है कि Going to का मतलब होता है, क्या मतलब होता है सर एक बार फिर बता दो। मैं आपको इसको डिटेल में पढ़ाता हूं। कोई काम करने वाले हैं, कोई काम करने वाले हैं, this is the meaning of Going to, ठीक है, कोई काम करने वाले हैं। अब भाई ऐसा तो है नहीं कि हम सिर्फ इसका इस्तेमाल प्रेजेंट टेंस में करेंगे, हम पास्ट में भी कर सकते हैं, फ्यूचर में भी कर सकते हैं, है ना, और प्रेजेंट में भी कर सकते हैं, we can do in any way. तो सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि भाई हम इसका किस किस टेंस में प्रयोग कर सकते हैं। तो देखो दोस्तों, हमारे पास जब भी इंग्लिश बोली जाती है तो कोई भी सेंटेंस को, इंग्लिश में कोई भी सेंटेंस को प्रेजेंट, पास्ट या फ्यूचर तीन तरीके से ही बोला जा सकता है। Whether you can speak in present tense और you can talk in past tense और you will talk about your plannings in future tense. तो Going to का इस्तेमाल ज्यादातर प्रेजेंट और पास्ट में ही होता है, फ्यूचर में न के बराबर होता है। तो प्रेजेंट में कैसे वाक्य आएंगे और प्रेजेंट में कौन सी हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे, तो थोड़ा सा यहां से चार्ट के थ्रू आप लोग अंडरस्टैंड करेंगे। मैंने यहां पे लिख दिया present, past, present, past and future. Now present की पहचान क्या है, तो जिन भी सेंटेंसेस के लास्ट में हे आता है वो प्रेजेंट होता है, जिन सेंटेंसेस के लास्ट में था आता है वो पास्ट होता है, और जिन सेंटेंसेस के लास्ट में गा आता है वो क्या होता है, आपका फ्यूचर टेंस होता है। Now let us understand with example. देखिए अब जब भी कोई सेंटेंस हम बनाते हैं ना, तो हमें उसमें हमेशा हेल्पिंग वर्ब की जरूरत पड़ती है। हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? Helping verb is a verb which talks about tense. Helping verb वो चीज होती है जो टेंस बताती है। तो प्रेजेंट को कौन सी हेल्पिंग वर्ब रिप्रेजेंट करती है? तो प्रेजेंट को रिप्रेजेंट करने के लिए हमारे पास थ्री वर्ड्स होते हैं, इज, एम और आर। तो ध्यान रखना है प्रेजेंट में हमें इज, एम और आर का यूज करना है। पास्ट में हमें वॉज और वर का यूज करना है, और फ्यूचर में हमें Will be का यूज करना है। मैं अगेन आपको एक चीज याद दिला दूं दोस्तों, देखिए कि फ्यूचर में न के बराबर जो है गोइंग टू का इस्तेमाल किया जाता है, because going to अपने आप में फ्यूचर है, कोई काम करने वाले हैं तो वो तो खुद ही फ्यूचर है क्योंकि अभी आप कर नहीं रहे हैं। अब यहां पर तीनों को एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे। देखिए जैसे मैंने कहा कि वह, वह, आ, वह क्या करने वाला है, वह पत्र लिखने वाला है, वह तुम्हें धोखा देने वाला है, वह तुम्हें धोखा देने वाला है। अब यहां पर आपने सेंटेंस को देखा, देखो अभी तुम्हें धोखा दिया नहीं है, अभी तो तुम्हें जाल में फंसाया जा रहा है, फिर तुम्हें धीरे से धोखा देगा। मतलब हम यहां पर अबाउट टू नहीं लगाएं, क्यों? क्योंकि हमें पता ही नहीं है ना। जब कोई चीज कंफर्म हो कि हम इतनी देर में करने वाले, वहां पर अबाउट टू लगाते हैं। या अभी बस धोखा देने वाला है, आके तुम्हें बोल देगा कि अपना रिश्ता आज से खत्म, तो वहां पर अबाउट टू आएगा। लेकिन ये मैं एक जानकारी दे रहा हूं कि वह तुम्हें धोखा देने वाला है। अब दिमाग की बत्ती जलती कैसे है? देखो जैसे आपने देखा कि वाला है तो दिमाग में याद आया कि सर वाला है के लिए ना अंग्रेजी में दो ही वर्ड हैं। मैं बोला भाई कौन से वर्ड है? सर या तो आप अबाउट टू लगा दो या तो आप गोइंग टू लगा दो। तो मैंने कहा गोइंग टू लगा दे। तो कैसे लगाना है सर? तो देखो सेंटेंस ना अपने आप में आधा सेंटेंस बना होता है। ये वह को अंग्रेजी में बोलते हैं ही, और ही के साथ मैं इज लगाऊं, एम लगाऊं कि आर लगाऊं, तो ही के साथ लगाया जाता है इज। इसके बाद हम इस वाला है के लिए गोइंग टू लगाएंगे, तो he is going to, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, धोखा देना, ये धोखा देने को हम बोलते हैं डिसीव, डिसीव भी बोलते हैं या धोखा देने को हम चीट भी बोलते हैं। अंग्रेजी में एक शब्दों के लिए अनेक शब्द होते हैं। धोखा देने को चीट भी बोलते हैं और धोखा देने को डिसीव भी बोलते हैं। तो जो भी वर्ड आपको अच्छा लगे you can use this word, ठीक है। चलिए, my name is Aditya Yadav sir, thank you, thank you भाई साहब आदित्य, आप जहां से भी जुड़े हैं, सभी मेरे भाई बहन, सभी मेरे दोस्त, स्पेशली मेरे गांव, गांव के प्यारे बच्चों, अगर आप देख रहे हैं इस क्लास को तो फटाफट लाइक कर दीजिए और एक एहसान कर दीजिए कि हर एक वो बच्चा जो बिल्कुल ज़ीरो से आराम से इंग्लिश सीखना चाहता है उसे ये वीडियो की लिंक ज़रूर देना। और इस बार राखी पर अपनी बहन को मिठाई या पैसे मत देना, mass Study का spoken English का कोर्स गिफ्ट कर देना, ताकि वो अपने पैरों पर खड़ी होकर अपने करियर में आगे बढ़ सके, ठीक है। तो कुछ करो तो ऐसा करो कि उसके काम में आए, बाकी चॉइस इज योर्स। कुछ भी डाउट हो कौन सा कोर्स ज्वाइन करना चाहिए तो mass Study ऐप पर जाओ, वहां पर best spoken English course है, वो गिफ्ट कर दो। अभी ऑफर चल रहा है, सस्ते में मिल जाएगा, ठीक है भाई। आगे देखिए, तो वह तुम्हें धोखा देने वाला है, he is going to deceive you, ये हमारा सेंटेंस बन गया। अब पास्ट में सेंटेंस कैसा आएगा, तो पास्ट में सेंटेंस देखना, वह तुम्हें धोखा देने वाला था। ठीक है, अब जैसे ही आपने सेंटेंस को पढ़ा, आपके दिमाग की बत्ती जली, आपने कहा कि सर यहाँ तो था आ गया, तो वाला था के लिए क्या लगाएँगे? मैंने कहा भाई देखो, कोई काम करने वाले हैं तो प्रेजेंट टेंस था तो हमने is M R लगाया, कोई काम करने वाले थे, वह तुम्हें धोखा देने वाला था पर तुम बच गए, तुम्हें नहीं दिया, छोड़ दिया इस बार। ठीक है दोस्तों, चलिए तो आप यहाँ पर आप वॉज वर लगा देंगे। तो देखो यहाँ पर सिंपल इस वह के लिए क्या लगाओगे, ही। अब ही के साथ वॉज आएगा कि वर आएगा? बोलो बोलो, वॉज आएगा कि वर आएगा? आप बोलोगे सर ये तो बहुत छोटी सी बात है, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो मुझे वॉज लगाना है, तो ही वॉज, ही वॉज और यहाँ पर लगा दो going to, he was going to deceive you. बस कुछ भी चेंज नहीं करना है, सिर्फ हमने क्या किया, आप एक चीज देखोगे यहाँ पर हमने वॉज लगा दिया और यहाँ पर हमने इज लगा दिया, बाकी सेंटेंस वैसा का वैसा है। तो वह तुम्हें धोखा देने वाला था, तो he was going to deceive you. अब वही सेंटेंस हम फ्यूचर में लिखेंगे कि वह तुम्हें धोखा देने वाला होगा, वह तुम्हें धोखा देने वाला होगा। अब देखो भाई, जैसे ही सेंटेंस को पढ़ रहे हैं तो पढ़ते ही समझ में आ रहा है कि होगा, मतलब अभी धोखा नहीं देगा, भविष्य में दे सकता है। तो वैसे तो इसका गोइंग टू से सेंटेंस बनाने से मतलब ही नहीं है, हम इसको फ्यूचर इंडेफिनिट में सिंपल बोल सकते हैं कि he will deceive you, वह तुम्हें धोखा देगा, या फिर हम मॉडल का इस्तेमाल कर सकते हैं, ही मे डिसीव यू, वह तुम्हें धोखा दे सकता है। पर चूँकि ग्रामेटिकली हम बना रहे हैं तो हम सिंपल बना देंगे कि he will be going to deceive you. तो इस तरीके से आप देखिए यहाँ पर मैंने एक ही स्क्रीन पर तीनों पैटर्न लिख दिए हैं। देखो हर सेंटेंस का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट वर्ब सेम है, लेकिन डिफरेंस कहाँ है? अगर किसी वाक्य के लास्ट में हे आया तो मैंने is M R लगा दिया, अगर था आया तो मैंने वॉज वर लगा देना है, और अगर गा आए तो मैंने will be लगा देना है। जिस इंसान को ये बेसिक सा कंसेप्ट समझ में आ गया वो इंग्लिश बहुत आसानी से सीख जाएगा। हमें ये समझना है कि भाई प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर का गेम क्या है। अगले एक महीने तक मैं यही करने वाला हूँ। साठ दिन का जो है ये एडवांस कोर्स है, तो हम हफ्ते में चार दिन क्लास लेते हैं, संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे। चूँकि कल राखी है तो मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि कल क्लास ऑफ रहेगी, क्योंकि कल छुट्टी है ना भाई, तो that is why आपकी क्लास इस हफ्ते मैंने तीन दिन ही लेनी थी, तो आज लास्ट डे। अब वापस हम मिलेंगे संडे को, तो पहले आज का टॉपिक अच्छे से पढ़ लो और कल का मैं आपको होमवर्क दे दूँगा, दे दूँगा। The students those who are new, जो बच्चे नए हैं उनके लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि ये जो मैं पढ़ाता हूँ ये सारी क्लासेस mass Study ऐप पर भी अवेलेबल है, यूट्यूब पर भी अवेलेबल है। इसकी जो पीडीएफ है, यानी कि जो पढ़ा रहा हूँ ना, इसके नोट्स आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। टेलीग्राम एक ऐप होता है जहां पर आप mass Study को ज्वाइन करके वहां पर से पीडीएफ नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, या mass Study ऐप पर जाकर वहां पर भी आपको सारी प्रैक्टिस शीट्स और नोट्स मिल जाएंगे। अब हमें करना क्या है, हमें इसकी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। देखिए, वह तुम्हें धोखा देने वाला है, तो हम बोलते हैं he is going to deceive you. तो मैंने कहा कि वह, आ, वह कंप्यूटर खरीदने वाला है, he is going to buy computer. वह कंप्यूटर खरीदने वाला था, he was going to buy computer. वह कंप्यूटर खरीदने वाला होगा, he will be going to buy computer. तो एक सेंटेंस को आपको तीनों टेंसेस में बनाना है। ऐसा इसलिए करना है ताकि हमारी अच्छी सी प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है, क्योंकि आगे तो मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा ही। मैंने कहा कि वह ना, आ, वह पत्र लिखने वाला है, तो आपको बोलना है he is going to, he is going to write a letter. वह पत्र लिखने वाला था, he was going to write a letter. वह पत्र लिखने वाला होगा, he will be going to write a letter. तो ये थोड़ा सा बेसिक कंसेप्ट था। अब हम इसके स्ट्रक्चर को देख लेते हैं ताकि और क्लियर हो जाए। देखो, हम पढ़ रहे हैं गोइंग टू। देखो, जितना कंसेप्ट को समझोगे ना साथी, उतना मजा आएगा। अब यहां पर आपको देखना है कि जब भी गोइंग टू का कोई भी सेंटेंस आप बनाते हैं तो आप यहां पर प्रेजेंट की अगर बात करें तो प्रेजेंट में आप is M R लगा दो, फिर यहां पर आपको गोइंग टू लगा देना है, और गोइंग टू के बाद हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। ध्यान रखना, अभी हमने मेन वर्ब को इंट्रोड्यूस कर दिया है। इसके पहले जो मैंने आपको टॉपिक पढ़ाए थे that was without main verb, हम लोग ऑक्सिलरी वर्ब को लेकर ही चल रहे थे। अभी सीधा मेन वर्ब आ गया भाई साहब। तो यहां पर मैंने एक बात बोली कि जब भी कहीं पर टू आता है ना, तो टू के बाद हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, ठीक है। तो इस स्ट्रक्चर को फॉलो करना है हमें। जैसे मैंने कहा कि हम क्रिकेट खेलने वाले हैं, हम क्रिकेट खेलने वाले हैं, सिंपल सा सेंटेंस है। जैसे ही वाले हैं आया, दिमाग की बत्ती जली। अरे दिमाग तो है ना दोस्त। तो जैसे ही वाले हैं आया, आपने क्या बोला कि सर वाले हैं आया है तो मुझे गोइंग टू लगाना है, लेकिन सर हे आया है तो मुझे इस एम आर के साथ गोइंग टू लगाना है। तो यहां पर हमको अंग्रेजी में बोलते हैं वी। अब वी के साथ इज लगाऊं, एम लगाऊं कि आर लगाऊं, तो यहां पर हम वी के साथ आर लगाते हैं। तो वी आर गोइंग टू, अब हमें ये गोइंग, देखो यहां पर सब्जेक्ट हमारा वी हो गया, यहां से हमने आर ले लिया, गोइंग टू लिख दिया। अब आता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो सेंटेंस में खेलना एक वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, तो यहां पर हम लगा देंगे प्ले।
तो we are going to play, और क्रिकेट को हम क्रिकेट ही बोलते हैं, है ना। वैसे हमारे इंडिया में कुछ लोग क्रिकेट को क्रिकेट भी बोलते हैं। क्रिकेट नहीं होता है भाई, क्रिकेट होता है। क्या होता है? क्रिकेट होता है, ध्यान रखना। चलिए, तो we are going to play cricket इस तरीके से। अब हमें प्रैक्टिस करनी है। मान लीजिए कि आपको कोई वाक्य अगर पास्ट में बोलना हो तो यहां पर सिर्फ चेंजेस कर दो। यहां पर अगर आपने यहां पर बोला कि we were going to play cricket, तो वाक्य क्या बन जाएगा? हम क्रिकेट खेलने वाले थे। अगर आपने यहां पर बोल दिया, क्या बोल दिया, यहां पर आपने बोला कि हम क्रिकेट खेलने वाले होंगे, तो बस यहां पर विल भी लगा दो। Thing is very simple guys. तो in this way you can practice. Practice करने के तरीके बहुत ही आसान होते हैं। चलिए मेरे साथ फटाफट आप बोलने की प्रैक्टिस करेंगे। मैंने कहा कि मैं घड़ी, घड़ी खरीदने वाला हूं, मैं घड़ी खरीदने वाला हूं, तो कैसे बोलेंगे? I am going to buy watch. मैं घड़ी खरीदने वाला था। I was going to buy a watch. मैं घड़ी, घड़ी खरीदने वाला हूंगा। I will be going to buy a watch. तो will be को तो भूल ही जाते हैं, पहले इन दोनों की प्रैक्टिस करते हैं। फटाफट मेरे साथ बोलेंगे। आ, मैं, मैं तुम्हें फ़ोन करने वाला हूं। I am going to call you. मैं तुम्हें फ़ोन करने वाला था। I was going to call you, call you नहीं, कॉल you. वे, आ, वे हम पर आक्रमण करने वाले हैं। They are going to attack us, है ना, वो हम पर आक्रमण करने वाले थे। They were going to attack us. तो आप देखेंगे कि मैं अगर प्रेजेंट में बात कर रहा हूं तो मैं इज और आर या एम लगा रहा हूं, अगर मैं पास्ट में बात कर रहा हूं तो मैं वॉज वर लगा रहा हूं। इतनी सी बात है, and the thing is very much simple. चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो ये कंसेप्ट समझ में आ गया, आया कि नहीं आया? हाँ या ना बोलो भाई। कंसेप्ट समझ में आया कि नहीं आया? यस या नो बोलो चैट में। चलिए, नहीं आया, कुछ लोग बोल रहे हैं आ गया है, ठीक है, बहुत सिंपल है, इसमें कुछ भी नहीं है। देखो दो तीन बच्चे हैं जो बोल रहे हैं नहीं आया। I need to again explain you. Going to का मतलब होता है हम कोई काम करने वाले हैं, और हम जब हिंदी में बात करते हैं कि हम ये करने वाले हैं, वो करने वाले हैं, ऐसा करने वाले हैं, तो जब हम अपनी प्लानिंग बताते हैं तब इंग्लिश में हमें गोइंग टू का इस्तेमाल करना है। अब प्रेजेंट में जब हम बोलेंगे कि मैं नहाने वाला हूं तो I am going to take bath बोलेंगे। तो हमें क्या करना है, प्रेजेंट में is M R के साथ गोइंग टू लगाना है। तो जो भी आप काम वर्तमान में करने वाले हो is M R के साथ गोइंग टू लगा दो, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम रहता है।
ठीक है। और पास्ट में करोगे तो आप यहाँ पर ये लगा दोगे। तो बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है, ठीक है, और मैं बहुत बेसिक से पढ़ाता हूँ। आप थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं, यहाँ से आपको समझ में आ जाएगा। देखिए पहला सेंटेंस है मैं चाय पीने वाला हूं, इसको कैसे बनाओगे भाई? चलिए ये, ये चार सेंटेंसेस हैं, आपको ना इनको बनाना है। Just try to make this sentence. मैं चाय पीने वाला हूं, चलिए इसे बनाइए, बनाइए इसे। Try to convert this sentence into English कि मैं बस चाय पीने वाला हूं। बोलो बोलो कैसे बनाएंगे? Come on guys, practice makes a man perfect. और इंग्लिश में दो काम हमेशा करना है, एक बोलने की प्रैक्टिस करनी है और एक लिखने की प्रैक्टिस करनी है। दोनों काम साथ में चलेंगे तो इंग्लिश बहुत अच्छे से हो जाएगी। देखिए मैं चाय पीने वाला हूं तो यहां पर मैं को बोलेंगे आई, आई के साथ एम आएगा, I am, और वाला हूं के लिए लगा दिया going to, I am going to take tea, मैं चाय पीने वाला हूं। अब ये वाला सेंटेंस आप बताइए, वह एक कहानी लिखने वाला है। चैट में बताइए। Come on guys, this is a practice session. I never believe that I have to only speak, I have to only teach you English. No, I want your participation. If you participate in practicing English, definitely we all together can learn English better. ठीक है, तो चलिए सेकंड सेंटेंस बताइए, वह एक कहानी लिखने वाला है। वह एक कहानी लिखने वाला है, तो वह को बोलेंगे he, he is going to, he is going to. अब लिखने को बोलते हैं राइट, तो he is going to write a story. कहानी को क्या बोलेंगे? स्टोरी बोलेंगे। तो he is going to write a story. अगला देखिए, वह हमें पढ़ाने वाला है। ये सेंटेंस बताइए कैसे बनाएंगे? वह हमें पढ़ाने वाला है। जैसे ही आपने देखा वाला है, तो वाला है मतलब गोइंग टू लगाना है, और अगर प्रेजेंट है तो is M R के साथ गोइंग टू लगाना है। तो वह हमें पढ़ाने वाला है। तो देखिए यहां पर बोलेंगे he is going to, he is going to, पढ़ाने को बोलते हैं टीच और हमें को बोलेंगे अस। देखो कुछ बच्चों का ना काफी वर्ड्स में प्रॉब्लम रहती है, जैसे एक होता है टीच और एक होता है आपका रीड, है ना। टीच आने होता है पढ़ाना और रीड आने होता है पढ़ना, लेकिन ये किताब पढ़ना होता है। और स्टडी आने होता है, एक वर्ड होता है ना स्टडी, इसका मतलब होता है पढ़ाई करना, पढ़ाई करना। तो तीनों में डिफरेंस है। टीच कर रहे हैं तो आपको पढ़ाया जा रहा है, आपको ज्ञान दिया जा रहा है। रीड कर रहे हैं तो कोई किताब पढ़ रहे हैं, कोई पोयम पढ़ रहे हैं, कहानी पढ़ रहे हैं। स्टडी का मतलब होता है पढ़ाई करना, यानी कि हम मैथ्स की पढ़ाई करते हैं, साइंस की पढ़ाई करते हैं, हम स्टडी कर रहे हैं। तो there is a difference between, uh, not between, among these three words. Okay, चलिए अब यहां पर देखिए अगला सेंटेंस है, क्या वह मुस्कुराने वाली है? क्या बात है। अब ये इंटरोगेटिव सेंटेंस है। जब भी किसी सेंटेंस का इंटरोगेटिव बनाना हो तो आपको हेल्पिंग वर्ब को आगे रखना पड़ेगा। अगर आपने mass Study ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो फटाफट ऐप डाउनलोड करिए, है ना। और लाइक, अभी बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने लाइक he नहीं किया है। अरे आप लाइक कर दोगे तो मुझे पता चल जाएगा कि भाई आपकी कमेंट्स ना ऊपर आ जाती है। चलिए, तो क्या वह मुस्कुराने वाली है? तो देखो जब भी इंट्रोगेटिव बनाओ ना तो इसको प-, सब्जेक्ट को पकड़ लो। सब्जेक्ट क्या है? वह है, तो वह के हिसाब से हमें हेल्पिंग वर्ब को आगे लाना है। अब लड़की है तो शी है, तो शी के हिसाब से हमने इज आगे लगा दिया। Is she going to smile, ऐसे बनाएंगे। Is she going to smile, यानी कि वह मुस्कुराने वाली है। और वह मुस्कुराई मतलब तुम्हारा काम लग गया। समझो कि अब इंग्लिश तो भूलो भालो, ठीक से हिंदी भी नहीं बोल पाओगे, ठीक है, क्योंकि वो मुस्कुराई फिर तुम मुस्कुराओगे, फिर वो मुस्कुराएगी, फिर तुम मुस्कुराओगे, और तुम मुस्कुराते रह जाओगे और वो डॉक्टर बन जाएगी और तुम्हारा बाद में इलाज करेगी, क्योंकि वो तो पास हो जाएगी मुस्कुरा मुस्कुरा के, और तुम बड़े बाल है ना तेरे नाम बन जाओगे और घूमते रहोगे। क्या बात है, मुस्कुराते रहिए, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जब वो मुस्कुराए तो तुम पढ़ाई करना। अब हम पास्ट की प्रैक्टिस करते हैं। ये जो नोट्स हैं ना बेटा, ये सारे के सारे जो नोट्स हैं ना, मैं आपको ये पूरे व्हाट्सअप कर दूंगा। सर कैसे व्हाट्सअप करोगे? भाई टेलीग्राम ज्वाइन कर ले मेरे दादा, टेलीग्राम ग्रुप पे mass Study को ज्वाइन करो, ये वहाँ पे मैं क्लास होते ही डाल देता हूँ, उसके बाद वहाँ से आप डाउनलोड कर लिया करो, तो सारे नोट्स आपके मोबाइल में इकट्ठे हो जाएंगे। ठीक है, समझे कि नहीं? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब देखिए पास्ट की हम प्रैक्टिस करते हैं। मैं किताब पढ़ने वाला था, तो बनाने से पहले दिमाग लगाना कि वाला था, अब टेंस ना चेंज हो गया है। जहां पर आपके दिमाग में इजेमार आ रहा था, वहां पर आपके दिमाग में वॉज वर आना चाहिए। मैं किताब लिखने वाला था, अच्छी बात है भैया, किताब लिख दो, तुम तो पढ़े जा नहीं रही तुमसे किताब और किताब लिखने की बात कर रहे हो। चलिए बताइए, अरे बोलो भाई, बोलने से होता है, ऐसे नहीं होता है, ध्यान रखना है ना। कम ऑन, Come on guys, do it, you can do it guys. चलिए, तो मैं किताब लिखने वाला था, कैसे बोलोगे देखते हैं कितना आता है। तो मैं को बोलेंगे आई, आई के साथ क्या लगा दिया, was. I was going to write a letter. I was going to write a letter, मैं किताब लिखने वाला था। मैं क्रिकेट खेलने वाला था, ठीक है, तो मैं को बोलेंगे I was going to play cricket. वह चाय बनाने वाला नहीं था। देखो यहां पर ना नहीं है, तो नहीं है तो फिर नॉट लगाना पड़ेगा। कहां पर नॉट लगाओगे? हेल्पिंग वर्ब के बाद। He was not going to make tea, ठीक है। क्या तुम साइकिल खरीदने वाले थे? तो तुम के हिसाब से वर आगे आ जाएगा। Were you going to buy cycle या बाइसिकल, क्वेश्चन मार्क। तो देखिए मैंने चारों सेंटेंसेस को इंग्लिश में कन्वर्ट कर दिया। अगर आपको बनाते आ गया ना, सपोज अगर आप ये चारों सेंटेंस बना पा रहे कि आप कौन-कौन से काम करने वाले हैं, तो समझो कि आपको ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गया है। तो चलिए कुछ टॉपिक मैं आपको और ली देता हूं। मैं लकड़ी को तोड़ने वाला था, है ना, मैं लकड़ी को, डंडे को तोड़ने वाला था, कैसे बोलोगे, कैसे बोलोगे? देखो खुद से भी प्रैक्टिस करते हैं, है ना, खुद से प्रैक्टिस की जा सकती है। अरे मैं तो आप लोगों से बात कर रहा हूं, है ना, अब आप लोग तो मेरे सामने हो ही नहीं, because you all people can see me, because I am visible to you. पर मुझे तो कोई दिखाई नहीं दे रहा, मेरे सामने तो कैमरा है, ये मैं सोचना कोई बैठा हुआ है, है ना, there is a camera in front of me, so that is why. तो I can, I, I am going to break stick. तो इस तरीके से सेंटेंस बनाएंगे, तो अलोन भी प्रैक्टिस हो सकती है, ठीक है। अगला पार्ट लेते हैं, गोइंग टू इन फ्यूचर। चलिए, माँ खाना पकाने वाली होगी, ठीक है, तो अब इसको कैसे बनाओगे? माँ खाना पकाने वाली होगी, वैसे तो फ्यूचर में बहुत कम बोला जाता है, पर चार सेंटेंस इसके भी कर ही लेते हैं, क्योंकि प्रेजेंट के चार सेंटेंस हमने प्रैक्टिस किए, पास्ट के किए तो फ्यूचर बुरा मान जाएगा ना। So don't make him disappointed. बनाइए, माँ खाना पकाने वाली होगी, कोई काम फ्यूचर में करने वाले होंगे तो उसके लिए हम क्या करेंगे? एक बच्चा बोला है Tanmay Kumar sir I want session on article. बेटा आर्टिकल जो है ना वो ग्रामर का चैप्टर है, तो ग्रामर के लिए हमारा अलग से चैनल है, कौन सा? मास इंग्लिश ग्रामर। तो जो ग्रामर पढ़ना चाहते हैं वो ग्रामर के चैनल पर जाइए, यूट्यूब पे सर्च करेंगे मास इंग्लिश ग्रामर तो आपको हमारा चैनल मिलेगा, वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। रोज एक ग्रामर की क्लास होती है वन आवर की, ठीक है। तो माँ खाना पकाने वाली होगी तो कैसे बनाओगे? बोलो बोलो। मदर आर कुक्ड फूड नहीं होगा बेटा, गोइंग टू लगाना पड़ेगा, ये वाला हो के लिए गोइंग टू लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए mother will be going to cook food, वह हमें फोन करने वाला होगा, तो कैसे बोलेंगे? He will be going to call us. मेरी बहन डांस करने वाली नहीं होगी, है ना, बहन को डांस नहीं करना है, गुस्सा हो गई, तो कैसे बनाएँगे? माय सिस्टर, और विल के बाद यहाँ पर नॉट लगाएँगे, विल नॉट बी, फिर लगाएँगे गोइंग टू, तो my sister will not be going to dance, ऐसे बनेगा। My sister will not be going to dance. वह अंग्रेजी क्यों सीखने वाला होगा? वह अंग्रेजी क्यों सीखने वाला होगा? देखिए गूगली फेंकी इस बार, बहुत कठिन सेंटेंस पूछ लिया, क्यों आ गया। तो डब्ल्यू एच सेंटेंस बनाने के लिए जब भी किसी हिंदी सेंटेंस में क्यों, कहाँ, कब, कैसे आ जाए तो उसे हम आगे लिखते हैं। तो यहाँ पर देखिए why will he, why will he, अब देखो सीख-, सीखने वाला होगा तो लर्न लिखेंगे, why will he be going to learn English. कुछ लोग बोलते हैं सर स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है क्या इंग्लिश सीखने के लिए? मैं बोलता हूँ हाँ बिल्कुल, जो स्ट्रक्चर है वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमें सेंटेंस को, पैटर्न को समझने के लिए इनिशियल लेवल पर स्ट्रक्चर की हेल्प लगती है। हम कहीं पर भी सब्जेक्ट को, कहीं पर भी वर्ब को नहीं रख सकते हैं। English is a scientific language, है ना, और कोई चीज़ साइंटिफिक है मतलब उसकी प्रॉपर अप्रोच है उसको सीखने की। अगर इंग्लिश साइंटिफिक नहीं होती तो हम कभी नहीं सीख पाते, है ना भाई। इंग्लिश को क्यों सीख पा रहे हैं? क्योंकि एक साइंटिफिक लैंग्वेज है, इसके नियम है, रूल है, कानून कायदे हैं, तो उनके लिए स्ट्रक्चर एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो स्ट्रक्चर से इंग्लिश सीखने के लिए हमें इनिशियल लेवल पे स्ट्रक्चर आना चाहिए। जब हम एक बार बेसिक कंप्लीट कर लेते हैं फिर हमारे दिमाग में ऑटोमेटिक लेयर बन जाती है and then we start speaking English. तो ये हमने गोइंग टू का पूरा कंसेप्ट सीख लिया। अब अबाउट टू के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। अबाउट टू बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। देखो अबाउट टू का मीनिंग भी होता है कोई काम करने वाले हैं, लेकिन जब कोई काम तत्काल करने वाले होते हैं तब वहाँ पर हम क्या लगाते हैं? अबाउट टू लगाते हैं।
जब हमें अंग्रेजी में यह बताना हो कि कोई काम बस होने ही वाला है या कोई काम हम बस करने ही वाले हैं, ऐसे सेंटेंसेस को बनाने के लिए वर्तमान में हम अबाउट टू का प्रयोग करते हैं। और अबाउट टू के, के प्रयोग में जब प्रेजेंट में सेंटेंस बनाते हैं तब हम is M R helping verbs का प्रयोग करते हैं। हर चीज़ को बहुत डिटेल में लिख के हमने नोट्स बनाए हैं। सर ये नोट्स हमें भी चाहिए। अगर आपको सारे नोट्स चाहिए ना तो मेरी बुक है mass study spoken English book, वो बुक आप ले लीजिए, पीडीएफ वाली बुक है, आपके मोबाइल में आप रोज पढ़ सकते हैं। वो बुक mass Study ऐप पर से आप मात्र 99 रुपीज़ में ले सकते हैं। 100 रुपये में पूरी बुक मिल जाएगी 600 पेजेस की, एंजॉय करना। तो चलिए हम इसको पहले बोर्ड पर पहले कंसेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं। तो यहां मैंने लिख दिया अबाउट टू, मीनिंग है जल्दी ही कोई काम करने वाले हैं। मैं यहां पे जल्दी शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं, ध्यान रखना, which will give you difference between about to and going to. जल्दी कोई काम करने वाले हैं। स्ट्रक्चर सेम टू सेम आएगा। अगर मैं प्रेजेंट की बात करूं तो यहां पर ये हम इसको दो तरीके से इस्तेमाल करते हैं मेनली। एक तो हम इसका यूज करते हैं प्रेजेंट में, एक इसका यूज करते हैं पास्ट में। जब हम प्रेजेंट में यूज करते हैं तो यहां पर ना हम अबाउट टू के साथ इज एम आर लगाते हैं, सेम टू सेम होता है। पास्ट में वॉज वर लगाते हैं, बस सेंटेंस का मीनिंग बदल जाता है। एक एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। हम समझते हैं एग्जाम्पल लेके तो एक आइडिया क्लियर होगा कि यार क्या लगाना है मुझे, अबाउट टू लगाना है, गोइंग टू लगाना है। जैसे मैंने कहा मैं बस खाना खाने ही वाला हूं, खाना खाने ही वाला हूं, ठीक है। तो यहां पर सेंटेंस को देख के समझ में आया कि आप मतलब 5 या 10 मिनट में खाना खा लेंगे। कहीं ना कहीं जो है आप बस फोन रखेंगे और आपका जो अगला मिशन होगा वो होगा खाना, फूड। तो इस सिचुएशन में हम क्या लगाएंगे, हम क्या लगाएंगे, हम लगाएंगे अबाउट टू। तो मैं को बोलेंगे आई, आई के साथ आ जाएगा एम और I am के साथ आ जाएगा अबाउट टू। तो I am about to eat food, इस तरीके से हमने सेंटेंस को बना लिया। अब यहाँ पर वही सेंटेंस हम पास में बना सकते हैं या कोई और भी सेंटेंस ले सकते हैं कि कोई काम बस करने ही वाले थे। अरे यार पता है मैं तुम्हें फ़ोन लगाने ही वाला था पर तुम्हारा फ़ोन आ गया। कई बार ऐसा हिट हो जाती ना कि हम किसी दोस्त से बात करना चाहते लेकिन टाइम नहीं मिल रहा है, भूल जाते हैं और उसका फ़ोन आ जाता है तो हमारे ऊपर हावी हो जाता है, क्या तू तो मुझे याद नहीं करता है, भूल गया है, बड़ा आदमी बन गया है। फिर हम क्या बोलते हैं, अरे बस फ़ोन करने ही वाला था। तो वहाँ पर अबाउट टू लगाना है। तो मैं तुम्हें, मैं तुम्हें फ़ोन करने ही वाला था। सेंटेंस क्या है? मैं तुम्हें फोन करने ही वाला था। जैसे ही था आया तो वॉज वर लगाना पड़ेगा। I was about to call you, I was about to call you, मैं तुम्हें फोन करने ही वाला था। समझ में आया कि नहीं आया? हाँ या ना बोलो भाई। मैं तुम्हें फोन करने ही वाला था, I was about to call you. ठीक है, आ गया, वेरी गुड। चलिए कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं। स्ट्रक्चर भी सेम रहेगा, कोई डिफरेंस नहीं। वही जहां पे गोइंग टू, गोइंग टू था वहां पे अबाउट टू लगाना है। जैसे मैंने कहा कि मैं तुमसे मिलने ही वाला हूं, मैं तुमसे मिलने ही वाला हूं, कैसे बोलोगे? कैसे बोलोगे बताओ जरा। मैं तुमसे मिलने ही वाला हूं, I am about to meet you. मैं, आ, तुम्हारे घर जाने ही वाला था, जाने ही वाला हूं, I am about to go to your home, है ना। मैं बस यार ये मेरा मोबाइल ना ख़राब हो गया है, मैं नया मोबाइल खरीदने ही वाला हूँ, I am about to buy new mobile, ये तो ऐसे ही ख़राब हो गया है। तो अब हज़ारों बातें बोलते हैं, बस मैं ना पता है तुम्हें गिफ्ट देने ही वाला हूँ, I am about to gift you something. मैं बस इंग्लिश सीखने ही वाला हूँ, I am about to learn English, बस दो तीन दिन में सीख जाऊंगा। तो where you want to show that you are going to do this work very fast, कोई भी कहा जल्दी करने वाले हो आप, वहां पर आप क्या लगाओगे, अबाउट टू लगा दोगे। चलिए कुछ प्रैक्टिस करते हैं और प्रैक्टिस के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। ये आ गई प्रैक्टिस, ठीक है।
देखिए, आ, अच्छा यहाँ तो ना ये गोइंग टू वाले और अबाउट टू वाले मिक्स हो गए हैं। तो हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर ना सेंटेंस में आपको लिख देता हूँ अबाउट टू वाले, और आप ना इन्हें हिंदी में बताएँगे। तो मैं खुद ही प्रैक्टिस बना देता हूँ, आप मुझे हिंदी में बताना। प्रैक्टिस किसकी? अबाउट टू की। देखिए पहला सेंटेंस है और मैं आपको पाँच सेंटेंस दे रहा हूँ and I will check you कि आप कितने लोग पाँच में से पाँच कर पाते हैं। जो लोग पाँच में से पाँच कर पाएगा उसे मेरी ओर से कुछ गिफ्ट मिलेगा। चलिए तो पाँच सेंटेंस लिख रहा हूँ हिंदी के, आप इंग्लिश के बनाना। मैं, मैं प्रोजेक्ट कम, प्रोजेक्ट पूर्ण कर, यहाँ पर अबाउट टू लगाना है, गोइंग टू मत लगाना, करने ही वाला हूँ। पहला सेंटेंस। दूसरा, वे, अ, मैं उसे मारने ही वाला था, मारने ही वाला था। तीसरा सेंटेंस है ना, तुम, तुम यहाँ से भागने ही वाले थे। बनाइए। चौथा सेंटेंस, हम तुमसे बात करने ही वाले हैं। एंड पांचवा सेंटेंस, वह यहाँ आने ही वाली है, आने ही वाली है। चलिए, so I have written all five sentences and I wanna check your all English. I wanna check your English. फटाफट मुझे बताइए कि आप में से कितने लोग इन पाँच सेंटेंसेस को कर पाएँगे। अगर आप कर पाए अबाउट टू लगाकर तो मैं मानूँगा कि आप सभी लोगों ने इस टॉपिक को अच्छे से समझ लिया। करिए फटाफट, choice is yours, do it guys.
और जो लोग नए आए हैं, अभी आपने लाइक नहीं किया है, फटाफट लाइक कर दीजिए, फटाफट लाइक करिए दोस्तों, आपका लाइक मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंस रखता है। चलिए, क्या बात है, सीमा गुप्ता ने सारे सेंटेंसेस बना दिए, very good. Alisha, Vineet, Puneet, Roshan, Gaurav, Satya, Nandini, very good, Saurabh, ठीक है, फटाफट लाइक करिए, गुड जॉब, सभी के आंसर्स आ रहे हैं, I am so happy, great job guys, great job, keep it up. जिनको नई प्रैक्टिस करना है वो तो सुनते रहते हैं भजनों की तरह, ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। नाउ सी, अब हम क्या करेंगे, एक एक सेंटेंसेस को करते हैं और आप लोग ना चेक करना, यू ऑल चेक कि आपके कितने सही गए। You have to evaluate yourself, खुद को आपको चेक करना है। देखो, मैं प्रोजेक्ट पूर्ण करने ही वाला हूं, तो आप बोलेंगे I am about to complete project, I am about to complete project. मैं उसे मारने ही वाला था। अब ये था आ गया ना, तो अलर्ट रहना है कि पास्ट टेंस है तो वॉज वर लगाना पड़ेगा। तो यहां पर आ जाएगा I was going to beat him. जान से मारना हो तो यहां पे किल लगा सकते हो। तुम यहां से भागने ही वाले थे। अरे गोइंग टू लगा दिया मैंने यार, बोलना तो चाहिए। यहां पर अबाउट टू आएगा, क्या आएगा, अबाउट टू। तो I was about to beat him, तुम यहां से भागने ही वाले थे, तो you were about to run from here, run from here, यहां से को बोलेंगे हियर। हम तुमसे बात करने ही वाले हैं, है ना, तो प्रेजेंट टेंस आ गया, वापस प्रेजेंट टेंस आ गया तो इसे मार लगाना पड़ेगा। We are about to talk to you. वह यहां से आने ही, वह यहां आने ही वाली है, है ना, वह यहां आने ही वाली है। कैसे बनाएंगे सेंटेंस, बहुत आसान है, आप सब लोग देख रहे हैं ना, नींद तो नहीं आ रही है कि क्लास देखते थे व्हाट्सएप चला रहे हैं, ठीक है। तो वह यहां आने ही वाली है, तो she She is about to, she is about to come here, she is about to come here. चलिए, तो अब मुझे बताइए कि आप में से कितने लोगों के 5 आउट ऑफ 5 करेक्ट गए और कितने लोगों के 5 में से 2 सही गए, 3 सही गए, बताइए। ऑनेस्टली बताना, ऑनेस्टली बताओगे तो मुझे अच्छा लगेगा। क्या बात है, काफी लोगों के 5 आउट ऑफ 5 गए हैं। Good job, great job, clap for all of you. सभी लोग आपके लिए ताली बजाएँगे। शानदार, क्या बात। अच्छा लगता है जब आपको देखो ऐसे ही, ये this is the right way to study. हम क्या चाहते हैं कि इंग्लिश ना हमें एक ही बार में आ जाए, सब कुछ एक ही बार में क्लियर हो जाए। This is not good way. एक बार में सब कुछ नहीं आता है दोस्तों, हमें ग्रेजुअली सीखना होता है, है ना। जैसे मैंने आपको फर्स्ट डे में बेसिक्स ऑफ इंग्लिश पढ़ाया, सेकेंड डे मैंने आपको पढ़ाया था, क्या पढ़ाया था मैंने आपको, आई थिंक इंपरेटिव पढ़ाया था। थर्ड डे आपको बी वर्ब पढ़ाया था, फोर्थ डे आपको हैज पढ़ाया था, फिफ्थ डे आपको शायद मैंने want और wanted तो मैंने कल ही पढ़ाया था, सिक्स डे। तो ऐसे मैंने 6 डेज की क्लासेस कंप्लीट कर दी है। आज हमारा सेवेंथ डे है। आज हमने अबाउट टू और गोइंग टू में डिफरेंस समझा। अब जब इस सारे टॉपिक्स को हम कंबाइन करेंगे ना, तो एक इंग्लिश का नॉलेज हमें समझ में आएगा कि इस पैटर्न के इंग्लिश के सेंटेंसेस ऐसे बनते हैं, इस पैटर्न के ऐसे बनते हैं, इस पैटर्न के ऐसे बनते हैं, और उसको मिला के जब आप इंग्लिश बोलते हैं ना, we speak perfect English, otherwise problem आ जाती है। तो आराम आराम से पढ़ेंगे, जल्दीबाजी नहीं है, 60 दिन का कोर्स है, तो हम आराम आराम से एक एक टॉपिक को स्टडी करने के बाद हम लोग फिर, जैसे अभी 30 डेज तक तो मैं आपको बेसिक पढ़ाऊँगा, फिर अगले 30 डेज तक मैं आपको एडवांस पढ़ाऊँगा। सर एडवांस में क्या क्या पढ़ाएँगे? उसमें ना कुछ एडवांस लेवल के टॉपिक्स रहेंगे, टेंसेस मॉडल्स एडवांस लेवल के रहेंगे। मोस्टली हम ना 30 डेज में प्रैक्टिस पर बात करेंगे। किस पर बात करेंगे? प्रैक्टिस पर बात करेंगे कि कैसे हम प्रैक्टिस कर सकते हैं खुद के साथ। वैसे मैं आपको प्रैक्टिस ग्रुप भी प्रोवाइड करूँगा, ठीक है। जल्दी ही मैं प्रैक्टिस ग्रुप के लिए एक मास इंग्लिश कम्युनिटी लॉन्च करने वाला हूँ, मे बी इस हफ्ते के एंड तक या राखी के बाद हो जाएगी, जिसमें आप सभी ज्वाइन करके वहाँ पर आप एक दूसरे से बात कर पाएँगे। अभी बात करनी हो तो आपको हमारा ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना पड़ेगा। ऑनलाइन क्लास में हम सारे बच्चों का एक ग्रुप बनाते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप। वहाँ पर सारे बच्चे क्लास के बाद प्रैक्टिस करते हैं। रात को 1 घंटा live class होती है, उसके बाद उस ग्रुप में जो टॉपिक देते हैं उस पर डिस्कशन होता है। बच्चे वहाँ से कॉल नंबर लेकर डिस्कशन कॉल पर भी कर पाते हैं और ग्रुप में भी चैट के माध्यम से कर पाते हैं। तो दोनों तरीके से करते हैं। तो ये सारा ऑनलाइन क्लासेस में आपको मिल जाता है, ठीक है। चलिए, तो ये हमने सिस्टमेटिक पढ़ा। अभी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आ जाइए। देखो ये 60 क्वेश्चन की प्रैक्टिस शीट है, 60 क्वेश्चन की ये आपको मैं प्रैक्टिस शीट दे रहा हूँ, 60 क्वेश्चन की प्रैक्टिस शीट दे रहा हूँ। तो दादाजी टहलने वाले हैं, क्या हमारे साथी हमारी सहायता करने वाले हैं, बारात पहुँचने वाली है, क्या रमेश फसल काटने वाला है, मैं उसे पीटने वाला हूँ, गाय हरी घास क्यों खाने वाली है, मैं चुपचाप बैठने वाला नहीं हूँ। कई बार बोलते हैं ना, मैं चुपचाप बैठने वाला नहीं हूँ, तो कैसे बोलेंगे? एक बच्चा बोल रहा है वैभव श्रीवास्तव सर पीडीएफ भेज दीजिए। बेटा रोज क्लास खत्म होने के 10 मिनट बाद आपको टेलीग्राम पे पीडीएफ मिल जाती है, आप जाके अभी चेक कर लीजिए, आप जाके अभी टेलीग्राम चेक करिए, कल की पीडीएफ मिल जाएगी आपको। आज की पीडीएफ क्लास खत्म होने के बाद मैं टेलीग्राम पर डाल दूँगा, ठीक है। चलिए, और आपको सारी पीडीएफ एक साथ चाहिए तो मैं लास्ट में बताऊँगा कि आपको सारी पीडीएफ एक साथ कहाँ मिलेगी। तो ये प्रैक्टिस शीट है, इसको क्या करना है, इसका प्रिंट आउट निकालना है। क्या करना है, प्रिंट आउट। और इसका प्रिंट आउट निकालने के बाद आपको क्या करना है, आपको सॉल्व करना है। तो कैसे सॉल्व करेंगे, ये कहाँ मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। चलिए, आपको जाना है mass Study ऐप पर, मैं आपको बता देता हूँ ये सारी चीजें कहाँ मिलेगी। तो mass Study ऐप पर आप जाएँगे ना, नहीं यहाँ पर नहीं है भाई, एक सेकेंड, यहाँ पर है। आपको बताता हूँ कि आपको सारी पीडीएफ एक साथ कहाँ मिलेगी। खुल जा सिम सिम, ये खुलेगा और सारी पीडीएफ आपको एक साथ दिखेगी mass Study ऐप पर। चलिए देखो, ये mass Study ऐप ना ऐसा दिखता है हमारे पास। तो यहाँ सारे कोर्सेज पर बहुत डिस्काउंट चल रहा है, है ना, सौ सौ दो दो सौ रुपये में कोर्स मिल रहे हैं। आपको यहाँ पर आना नीचे 60 days वाले में, ये जो आपका कोर्स मैं पढ़ा रहा हूँ ना, ये 60 days basic to advance course, इसको क्लिक करना है, है ना। यहाँ पर आपको एक कंटेंट नाम का एक फोल्डर मिलेगा, आपको मोबाइल में अलग दिखाई देगा ये कंटेंट, तो कंटेंट पे क्लिक करना। और यहाँ पर देखो ये लाइव रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स जो भी मैं आपको पढ़ाता हूँ ना, वो सारे यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। तो ये आपको सारी क्लासेस मिल जाएगी, day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6, day 7, और उसी की सारी प्रैक्टिस शीट आपको एक साथ मिल जाएगी, आपको कोई भटकना नहीं पड़ेगा। ये प्रैक्टिस शीट 1 है, प्रैक्टिस शीट 2 है, 3 है। और मजे की बात यह है कि प्रैक्टिस शीट सारी डली हुई है। आज की क्लास की प्रैक्टिस शीट जो मैंने आपको पढ़ाई ना, वो यहाँ पे आंसर सही डली हुई है। ये प्रैक्टिस शीट 7 है, इसको अपन क्लिक करते हैं। देखो ये प्रैक्टिस शीट है, है ना। अब ये प्रैक्टिस शीट और इसके आंसर्स भी यहाँ पर है। ये देखिए कितना प्यारा नोट्स लग रहा है, मैं थोड़ा बड़ा करके आपको दिखाता हूँ। सी वाइट जूम कर दिया मैंने। ये देखो दादाजी टहलने वाले हैं, वो वाला सेंटेंस था ना, grandfather is going to going, going to for a walk, इस तरीके से। आ, ये सारे आंसर्स भी यहाँ पर मिल जाएँगे। और तो आपको एक ही जगह पर क्या मिल गया भैया, आपको एक ही जगह पर आपको वीडियो क्लासेस मिल गई, प्रैक्टिस मिल गई, और आपको spoken English के नोट्स भी जो मैं पढ़ाता हूँ ना, वो नोट्स भी यहाँ पर मिल जाएँगे। तो सर हमको टेलीग्राम पर भी मिल रहा है, यहाँ पर और वहाँ पे क्या अंतर है? टेलीग्राम पर आगे पीछे मिलता है, यहाँ पर आपको एक साथ मिल जाता है। अगर आपकी क्लास छूट भी जाए ना तो आप यूट्यूब की बजाय यहाँ भी देख सकते हो। लेकिन ये जो है ये वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है, इसके लिए आपको दो सौ रुपये देने पड़ेंगे। आप दो महीने के लिए दो सौ रुपये तो खर्च कर सकते हैं ना भाई, सारा कंटेंट सिस्टमेटिक मिल रहा है। आप दो सौ रुपये भी खर्च ना करो तो थोड़ा दिक्कत वाला बात है, ठीक है। तो ये दो सौ रुपये में आपको सारा एक साथ मिल जाएगा। सर हमें तो फ्री में चाहिए, बात खत्म करो बोल के। फ्री में चाहिए तो टेलीग्राम पे चले जाओ, वहां पर भी mass Study ज्वाइन कर लो, वहां पर सब फ्री में मिल जाएगा, लेकिन आगे पीछे रहेगा, बस इतनी सी बात है। चलिए, तो आज का सेशन आपको कैसा लगा आप मुझे जरूर कमेंट में बताना बेटा, ठीक है। अच्छा, ऐप इंस्टॉल नहीं हो रहा है, हो जाएगा, एक बार ट्राई करो। अगर आईफोन वाले हैं तो आईफोन वालों के लिए अलग से लिंक मैं दे दूंगा, वो आईफोन में भी कर सकते हैं, ठीक है। अब तो ये प्रैक्टिस शीट साठ क्वेश्चंस की हम डाल देंगे। इसके अलावा फटाफट जाइए ऐप पर जाके हमारा ये वाला कोर्स ज्वाइन करिए, best spoken English course. जो लोग बेसिक से इंग्लिश सीखना चाहते हैं उनके लिए जीरो से ये है, ये बहुत बढ़िया कोर्स है। अभी तक अस्सी हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने कोर्स सीखा है। और ये expert advance English expert batch है, इसमें हम आपको एक्सपर्ट बनाते हैं। ये तीन महीने का लाइव बैच होता है। ये best spoken दो महीने का होता है। बेसिक कोर्स दो महीने में करवा देते हैं। इसका जो ड्यूरेशन है वो छः महीने पर दो महीने में आपको बेसिक कंप्लीट करवा देंगे, आप अंग्रेजी में बात करने लगोगे। इसमें live class और वीडियो क्लास दोनों होता है। इसमें सिर्फ live class होता है, एक घंटा रोज पैड रिकॉर्डेड हो जाती है live class, आपको बाद में भी देख सकते हैं। तो एक्सपर्ट बैच ज्वाइन कर सकते हैं। छोटे बच्चों के लिए अभी ऑफर चल रहा है, छोटे बच्चों की बैच ज्वाइन करवा सकते हैं, चार सौ रुपये महीना हम लेते हैं। छोटे बच्चों को ज़्यादा अच्छे से सिखाना पड़ता है। इसके अलावा प्राइम वोकेबलरी बैच है, ये सारी बैचेस पर बहुत बढ़िया डिस्काउंट चल रहा है। आप अपने लिए पर्सनल इंग्लिश ट्रेनर भी हायर कर सकते हैं। आप अकेले पढ़ना चाहते हैं तो पर्सनल इंग्लिश ट्रेनर को हायर, हायर कर लीजिए। एक महीने का क्लास होता है, है ना, और आपको अकेले को वन टू वन हम पढ़ाते हैं। और गारंटी सारे कोर्सेस में हम गारंटी लेते हैं, इंडिया में कोई गारंटी नहीं लेता है, बट we take guarantee कि इंग्लिश सीखना है तो mass Study ज्वाइन करिए, हंड्रेड परसेंट इंग्लिश आपको सिखाएंगे। ये मेरी बुक है जो मैं पढ़ाता हूँ, सारा कंटेंट यहीं से लेता हूँ। इस बुक को ले लीजिए, नाइन्टी नाइन रुपीज़ ऑफर प्राइस है। ये बुक पाँच सौ रुपये की, लेकिन अभी ऑफर में नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिल रही है, ठीक है। बाकी बहुत सारी टेस्ट सीरीज है। ग्रामर कोर्स अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ग्रामर कोर्स की क्लासेस भी चल रही है।
ज्वाइन कर लीजिए। ऐप पर ग्रामर कोर्स है, सारी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का एक बहुत बढ़िया है। ग्रामर कोर्स में वीडियो क्लासेस है और live classes भी है, साथ में वहाँ पे टेस्ट भी है, नोट्स भी, सब कुछ हम देते हैं। हमारे हर कोर्स में ना आपको टेस्ट मिलेगा। मेरा हमेशा से ऐसा मानना है कि केवल पढ़ाने से काम नहीं चलने वाला है, बच्चे ने कितना सीखा उसको टेस्ट तो देना पड़ेगा। और ऐसा नहीं कि एक हफ्ते में टेस्ट ले रहे, नहीं, हम लोग हर टॉपिक के बाद हमने टेस्ट बना के दिया है कि भाई आपने आज बीवर्ब पढ़ा तो बीवर्ब के 50 क्वेश्चन ना आप करके देखो, अगर आ जाए तो समझ जाना कि आपने समझ अच्छे से पढ़ा, नहीं तो हम रिपीट करते हैं। तो हर टॉपिक का मान लो 50 टॉपिक पढ़ाएँगे तो 50 टेस्ट आपके लेंगे, 100 टॉपिक पढ़ाएँगे तो 100 टेस्ट लेंगे। वो mass Study ऐप पर अवेलेबल है, टेस्ट पोर्टल ही बना हुआ है। तो हर एक चीज़ का प्रॉपर असेसमेंट है और तड़ा-, पढ़ाने का तरीका यही होता है। इंग्लिश की बहुत सारी कोचिंग्स है, I have seen, वो आपको कोर्स देते हैं, हज़ारों रुपए आपसे लेते, पढ़ा देते, भूल जाते, टेस्ट नहीं कर पाते। हम बोलते हैं हम टेस्ट करेंगे, आपको लाइव प्रैक्टिस करवाएँगे ही करवाएँगे। हमारी live class में भी सिर्फ 20 मिनट पढ़ाते हैं, चा-, 40 मिनट प्रैक्टिस करवाते हैं। 20 से 25 मिनट आपको टॉपिक पढ़ाएँगे, आगे के 40 मिनट्स जो है आपको प्रैक्टिस करवाएँगे। ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि प्रैक्टिस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एक घंटे की क्लास के बाद फिर टेस्ट भी बोलते हैं कि टेस्ट भी दो भैया, तो 3 एक्टिविटी साथ में होती है तो इंसान ऑटोमेटिकली इंग्लिश बोलने लगता है। तो एक्सपेरिमेंटेड चीज़ें हैं, अगर आपको हम पे भरोसा हो तो आप एक बार आइए, mass Study ऐप पर जाइए, क्लासेस ज्वाइन करिए, और यहाँ पर तो हम पढ़ ही रहे हैं। चलिए, आज की क्लास में हमने सीखा अबाउट टू और गोइंग टू के बीच में डिफरेंस। I hope मैंने बहुत बेसिक लेवल से सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ाया। अगर आप बीच में आए हैं तो शुरू से एक बार जाइए और देखिए यूट्यूब पर, आपको सारी चीज़ समझ में आ जाएगी। ठीक है, अपने दोस्तों को, आ, अपने साथियों को, सभी को ये वीडियो की लिंक भेजना, और सभी दोस्तों को, सभी बहनों को मेरी ओर से रक्षाबंधन की बहुत बहुत बधाई। आप दीर्घायु हो, आपकी एज और आपकी ब्यूटी हमेशा बनी रहे। आप सभी लोग, भाई लोग अगर हैं तो सभी लोग अपनी बहनों की रक्षा करें, अपनी बहनों का हमेशा ध्यान रखें, है ना, और फ्रैंक रहें अपनी सिस्टर से, ताकि आपके साथ वो अपनी सारी बातें शेयर कर सके किसी और के साथ शेयर करने के बजाय। And please take care of all sisters. और अपनी बहनों को, अपनी बहनों के लिए कुछ कर सकते हो तो इतना करें कि आप अपनी बहनों को अच्छे से पढ़ा लिखा दें, ताकि वो किसी, कोई उनको ये ना बोल पाए कि मैं तुम्हें पाल रहा हूँ, है ना। तो आपकी बहनों को एजुकेट करें, उन्हें अपने पैरों पर खड़ा करें, उनको जॉब करने दें, उनको फ्रीडम दें। जितनी फ्रीडम आपको मिलती है, लड़कों को मिलती है, उतनी फ्रीडम अपनी बहनों को भी दें, ताकि वो भी अपने करियर में अपने गोल्स को अचीव कर पाएँ, अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाएँ। और इंग्लिश अगर बाधा बनती है, है ना, अगर इंग्लिश बाधा बनती है तो उन्हें mass Study ऐप के बारे में बताएँ, यूट्यूब के बारे में बताएँ, और उनको बोले कि यहाँ से सीखें, सर सिखाते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस, आज का क्लास कैसा लगा, आज का लेक्चर कैसा लगा? क्लास खत्म होने के बाद कमेंट में बहुत बढ़िया अच्छी सी कमेंट लिखना कि आज आ, आपको क्लास कैसा लगा। मैं सारी कमेंट्स रीड करूंगा और आपकी कमेंट्स को लाइक भी करूंगा। फटाफट जाइए, mass Study ऐप डाउनलोड करिए और सीखिए इंग्लिश जीरो से गारंटी के साथ, kamlesh sir के साथ। Thank you so much, please take care, good night.